नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रिदेश की 14 सीटों पर दबा कर वोटिंग हो रही है पांचवे चरण में बीजेपी का हाल ये है कि आयोध्या की सीट को बचा पाने के लिए भी बीजेपी को बहुत संगर्श करना पड़ रहा है लखनौ और कैसर गंज ये दो सीटे अगर छोड़ दें तो बीजेपी की हालत 14 में से 12 सीटों पर बहुत पतली नजर आ रही है 14 सीटों पर हो रही बंपर वोटिंग क्या कह रही है अज की वोटिंग के हिसाब से कौन आगे चल रहा है इसकी डीब जानकारी रखने वाले वरिश्ट पत्रकार केपी मलिक सर से समझेंगे कि पाँचवे चरण की वोटिंग क्या कह रही है देखे प्रग्या अगर आप देखें 2014 या 2019 वाला माहुल देश में कहीं दूर दूर तक नहीं और अगर हम और आप छे महीने पुरानी बात करें प्रदेश में जिस परकार से आपरा मांदिर लगता था कि इस बार लहर आएगी लोग आयोध्या को देखते हुए जिस तरह से लाइन वहां पर लेगी जिस तरह से एक माहुल देश में बना हुआ था कि कहीं से घंटा आ रहा है कहीं वैदिया आपिंदिया कहीं से नहीं Dop वह अपने मन में रख्क हूएं और वह चुप चाप गोर्ट कराएं, वह एक बात अलग हैं, लेकिं माहुल इसके इतर है, आगर आप 14 में से 13 सीतों की बात करें, 14 मैं से 13 सीटे भारती जनता पार्टी के पास भी बहुत बड़ी बात है लेकिन इस बार भारती जनता पार्टी इन 13 सीटों को बरकरार रख पाएगी मुझे इस पर थोड़ा संसे है मेरा बिलकुल सीधा सा सवाल है इन 14 सीटों में मुझे लखनव और कैसर गंज निकलते हुए बीजेपी की दिख रही है बाकी की 12 सीटों की रिपोर्ट में आपसे बहुत डीपली जानना चाहूंगे प्रग्या गर आप देखें लखनव और कैसर गंज की जो सीट है उनके दूसरे तमाम कारण है और लखनव की सीट पर इस बार कड़ी टकर होगी आप देखेंगे अंतर जो बड़ा था चोटा हो जाएगा और इसका असर आपको केसर गंज में भी दिखाई देगा केसर गंज मैं जिस परकार से आप देख रहे हैं कि वहां पे बद जुबानी हो रही है लगातार जिस परकार से उससे कहीने कहीं लोगों में एक तल्खी है कि जिस परकार से जीunde बोलरहे हैं और आपने देखा पिछले दिनों बह चोड़े आरूव लगे तो कही ने-कहीं के दिमार के परतिय एक नेगेटिविटी है उसका असर देखना इनको लाजबी पड़ेगा इसमें यह हो सकता है कि वह जीतने के तमाम कारण उनके पास है उनका चेत्र है भावगली हैं किस्थे कानिया हैं उसको आप हम लेकिन उसको भारति इसके अलावा जो जो प्रग्या में देख रहा हूं जो सीटें बहुत अच्छी सीटें मुझे गटबंदन की लग रही है उन सीटों में अगर आप समसे पहले हम अगर फैजाबाद पर ही डिसकस करें मेरी जितने वहां परिकारों से बात आज सुबें बहूंब को लेकर लोगों में उठसा Absolskine터 करा बाद के अगरनार बहुत अच्छा वूंधी यह वह सकता है कि देश के दूसरे इस्सों में बहुत अच्छा विथी था लेकिन फैजाबाद पर उस तरह का कोई असर हमें khanali nahirın और और जातिवाद के हिसाब से चुना हो रहा है और अ अल्य से आदर उन्हें पार कासे टिकट पाते हैं यहां पर जिस परकार छेप Lei बहुत अच्छे नेता है उनकी बहुत अच्छी चवी है अगर आप जानते हो और लल्लू सिंग तीसरी बार यहां से सांसद है और उनकी चवी थोड़ी सी दूमिल इस बार हुई है आपको याद होगा उन्होंने कहा था कि चारसो पार इस बार इसलिए चाहिए कि हमें सम्व बाइस परसेंट तो यह और मुस्लिम अगर इखटा जाता है तो लल्लू सिंग के लिए खत्रे की घंटी है तो मैं मान के चलना हूँ कि इस बार पैजाबाद को बचाना भी भारती जन्ता पार्टी के लिए चुनोती होगा और इस तरह की सीटों से इस तरह की सीटों से पर के कहना चाहिए अगर हम इसको ऐसे देखें कि यह जो पाच्वा चरण है यह दलित बाहुले शेत्र यहां पर जादा है राशन बेल्ट कही जाती है तो जो दलित वोटर बीएसपी से छटक कर राशन के नाम पर बीजेपी के साथ गया अब वो संविधान बचाने के लिए बीजेपी के विरोध में खड़ा हो गया है और जो संविधान को बदलने वाला है उसके खिलाफ वोट करने के लिए खड़ा हो गया है देखें प्रग्येश में दो चीजे हैं एक तो यह जो मुद्दा है धलीतों वाला जो पांच किलो रासन मिल रहा है जरूर परभावित कर रहा है इसी को समझते हुए गडबंधन और कॉंग्रेस को मैसूस किया है और चुनाओं के बीच में उनका पांच किलो से दस किलो करना यह जताता है कि यह बहुत बढ़ा मुद्दा है उत्तर परदेश में इसके अलावा जो पड़ा लिखा धलित समाज है पिछड़ा सम यह माया होती का पॉर्वोटर वो यह समझ रहा है कि अगर बारती जनता पार्टी की सरकार इस बार परचंड बहुमत से बनती है तो समीधान में बदला होगा और समीधान में बदला होने का मतलब यह होगा कि हमारा जो आरक्षन है हमाज जिस लेवल पर खड़े हुए हमें जो नोकरिया मिलती है हमारी पढ़ाई होती है यह हमें जो अधिकार हमारे अधिकार चीन ले जाएंगे इस तरह का मैसेज करने में काम्याव विपक्स रहा है और उसको देखते हुए तमाम दली जो है वह घटबंदन की तरफ जाता होगा मुझे दिखाई दे रहा है बारत मुझे जखर जानारला है पारति जंता फ़र्ट की पारटी के लिए मुझे औरmore होक्ति चलै के लिए मैं सुबह से देखनु हूं जो चक्रिये बाहुल इलाके है वहां पर इस दिखाई दे रहा है कि चक्रिये समाज के लोगव पुदिशासे भयंकर नाराज बैटे हुए है इसका आसर कैसे देख रहे हैं आप देखे प्रग्या अगर आप देखें यह चत्री समाज का भारती जंता पार्टी से नाराज होना को नहीं बात नहीं है यह परतम चर्ण से चलार हमारे आप असी मुत्त परदेश से शुरू जिस परकार से ठागुर समाज के लोग इखटा हुए और उनने गंगा जलात में लेकर कसम खाई कि हमें भारती जंता पार्टी को हराना है तो वो जताता है कि वो अभी तक भी पीछे नहीं अटे है अपनी बातों पे कायम है और उसी से घबराट उसी घबराट में भारती जंता पार्टी के चानक के अमिज साह इस जो चीज को डखने के लिए इस चीज को ठीक करने के लिए जो डैमेजर उसको कंट्रोल करने के लिए लगातार यूपी में हैं और कल भी उन्होंने एक रोड़ शो निकाला उससे पहले उन्होंने पैदल यात्राएं कि वहां के ल दोनों में उसके बावजूद बात नहीं बनते हैं इसके अलावा अगर आप देखेंगे दो सीटें हैं जिन पर राजा भीया बहुत परवाव रखते हैं कुंडा के विदायक हैं उनको मनाने की कोशिस या उनको सेट करने की कोशिस भी अमित्शा ने की लेकिन वो नहीं उ उनको उनके घर पेच दिया उनको लगाई कि मेरा अफ्वान है और उस उप्वान का बदला लेते हुए वो उन्होंने अपने लोगों को इसारा कर दिया कि उनका मन जाए वहां होट डाले और पिर हमने देखा कई सारी अखिलेस की राहुल की रैलियों में उनके कार्यकरता पहुंचे और वहां उन्होंने खिलिए जियाद अवजिताबाद के नारे लगाए तो यह सब जताता है कि कहीं न कई ठाकूर भार्टी जंता पार्टी के खिलाब एक पोर्चा लेकर लड़ाई लगा है किसी भी इजाज़त के बिना तो आपको क्या लगता है कि यह जो ललकार हुई उठी है उपर से यह रजबहिया के खिलाफ ललकार क्या बीजेपी पर भारी पढ़ने वाली है क्योंकि वोटर तो आप दिख रहा है कि जो राजबहिया का प्रभावला वोटर है प्रताब थाकुरह का हथाकुर का करने के लिए कुछ रोगों को उक्साया जा रहा है और फ्रॉआ कि जन्ता पाइटी क्यों कर रही है समझ से पड़े हैं थाकुर समाज को माना जाता है कि तो भारति से लिएसा कर रही हैm आप अनुकरिया पटेल की बात करें उन्होंने कहा कि आजकल राजा पेट से नहीं एवियम से पैदा होते हैं तो वो सीधे सीधे वार कर रही है राजा भीया के कुंडा को ललकार रही है इसके अलावा अगर आप दूसरे केसर देंज से बरज बुसर सिंग को देखें तो वो पित्राव है और भारती जनता पार्टी कहीं ने कहीं आपस में ही एक लड़ाई ऐसी लड़ रही है जिसको वो सुलजानी पा रही है और उसका नुकसान हम उत्कर परदेश के इन लोकसवा चुनाव में देख रहे हैं और मैं आपको पहले ही कहा कि पर्थम चरन से अगर हम छी इसको देखते हैं ठाकुर समाज जिस परकार से ब्गुल्ब जारा भारती-जंता पार्टी तमाम लोगों के चुपी्पी शाधना ये जदाता है थे मतलब बहुत उसको सलिके से ठाकुर समाज और उनको पर एगनूर कर रही है उनको हमारे साथ आना ही पड़ेगा, उनके लिए कोई दूसरी ज़रे जाने का रास्ता नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि यह उनके घलत फहिमी है, और बाहरी मात्रा में ठागुर समाज गटबंदन के साथ जाता हुआ, इन चुनाओं में मुझे लज़रागा। जी अधियार समेथि के लिए लूग करने के लिए जारी है, उनके दिमाग में वोटर्स के अपको क्या लग रहा है, आज क्या होगा? क्योंकि हमने जब तमाम लोगों से बात करी हमारे रिपोर्टर ने तो उन्होंने बोला कि यह जो खटा-कट खटा-कट पैसा खाते में आएगा न अपकी बार तो यह कमाल करने वाला यह बात वोटर्स कहते हुए मिले तो यह खटा-कट वाला नारा लहर बनकर घूम रहा है स देखे प्रग्या अगर आप इसमें अमैटी सिट पर जाए तो थोड़ा आपको पात साल पीछे चलना होगा अमैटी की जंता लगातार गांधी परिवार के साथ रही है और उन्होंने एक जटका राउल गांधी को दिया और किसी लेहर में वो सीट उनके आतों से चली गई तो ऐसे बहुतायत में लोग हैं जिनको लग रहा है कि उनसे गलती हुई और वो पश्ता रहे हैं और उस पश्तारे को इस बार वो दूर करना चाहते हैं एक ऐसा भी वर्ग है इसके अलावा अगर आप देखें कि शुरू में हमें लग रहा था कि जो केल सर्मा चुनाव ल से लड़ेंगे तो आसपास क्योंकि मिली जुली सीटे हैं तो वहां आसपास में एक माहौल उस परकार का बन गया और यह भारती जंता पार्टी को भी इस परकार का अंदाजा नहीं था कि माहौल इतना बड़ा बन जाएगा क्योंकि आपको याद होगा कि पिछली बार फिर नीचा देखना पड़े इसलिए वह भी बचतेव नजर आ रहे हैं और जिस परकार से आपने देखा कि ठागरो नहीं वहां पर सीदा मौर्चा खोल दिया जिस परकार से वहां पर जो तमाम विदायक है और उन्हीं की पार्टी की विदायक है जो खासा मेंटी से ही हैं वह दूसरे समाज से आती है परजयापती समाज से उनका समाज भी उनसे पूछ रहा है कि आपकी सकसे जो है इस मर्ति राणी के लिए वोट मांग रही हैं तो उनको भी समाज में कई जगे डाट भी पड़ी है जैसे अपने लोगों कहते हैं यह भी कहा जाता है कि तुम क्यों इस तरह कि चीजें जटाते हैं यह बहुत अच्छी इस्तिति में भारती जंता पार्टी मुझे अमेटी में दिखाई नहीं देरे हैं और अमेटी की सीथ भारती जंता पार्टी के लिए इस बार मुझे सीधे सीधे खत्रे में पड़ती की नजर आ रही है क्योंकि भारती जंता पार्टी के जितने लोग हैं वहां सब हावाई वाले दिल्ली से गए हुए दाय माय से आए हुए लोग हैं ग्राउंड के लोग भारती जंता पार्टी के साथ उस तरह से मुझे दिखाई नहीं देते हैं जिस तरह से लोकल लोग में उम्मीदवार के साथ होते हैं अगर खत्रे में हैं तो भी इनका बूत का कारेकर्टा जो है वो उचसा से निकल कर नहीं आ रहा है मेहनत भी तो करने की कोशिश नहीं कर रहा है क्योंकि सब्सक्राइब के बीजेपी के जो बूत लेवल के कारे करता हैं वो वोटरों को पोलिंग बूतों तक लाने की कर आता था वो बीजेपी के कारेकरता एकदम सनाटें बैठे हुए अगर आप देखोगे मेरी जो दो तीन अपने जनलिस दोस्तों से बात हुई है जो अभी एलेक्शन कवर कर रहे हैं वहां अमेटी में हैं और क्योंकि यह दोनों होट सीटे हैं तो इन पर बहुतायत में ठीली से पक्तेकर कहें हुँए उन संप耵ारी लगातार मात हो लिए है उनका कहना यह है कि हम पर्थम्चड से मेशूस कर रहे हैं। का और भारती जंता पार्टी का जो निचले दर्जे का कारे करता है वो उत्सा के साथ बूद पर दिखाई नहीं देरा है जैसे अगर आप अमेटी की बात करते हैं तो करता है उसको पूर नहीं कर सकती और हर एक आदमी के लिए आसान नहीं होता है कि वह मैटी से दिल्ली आ जाए यह यह लगतार है जा रही है और लोगों की इच्छा हैं पूरी करें उनके देखिए किसी भी कारे करता का चोटा-मुटा काम जरूर होता है उसके परिवार का काम होता है उसके भाई बंद उसके किसी रिस्तेदार का नोगरी का पुलिस परसासन का काम होता है तो इस तरह से कई सारे लोग विमुख होता है इसमें सबसा बड़ा कारण यह है प्रग्या कि जिस परकार से RSS कहीं ने कहीं अपने लोगों को अपने कारे करताओं को संदेश इस बार पूरे चुनाओं में देती भी नहीं दिख रही है मुझे लगता है कि वह भी बहुत बड़ा कारण है RSS और उसके जो सेयों की संगटन है वह भी इस बार भारती जन्ता पार्टी के चुनाओं से थोड़ा सा दाइरा दूर रखे हुए हैं और डिस्टेंस बनाए ह हैं तो वह भी मुझे लगता है कि भारती जन्ता पार्टी के लुक्सान दाइक सिद्ध हो रहा है अगर हम लोग रैलियों की बात करें हमने रेखा कल किस तरीके से प्रियाग राज और पूलपूर में विपक्ष की रैलिया हुई और इतने भयांकर भीड आई इतना जंसला था कि कैंसल करनी पड़ गए नेताओं को रैलिया राहुल और अखिलेश को वहां से जाना पड़ गया क्योंकि भीड अनकंट्रोलिबल हो रही थी यहां तक की लाइव रैली तक नहीं हो पाई और एक तरफ मोदी की रैलिया हैं मोदी के रोट्शों हैं जहां पर पत्रकार इसलिए फिट जाते हैं क्योंकि लोग उनको बिठाते हैं कि हमको 100 रुपे देकर बुलाया गया और हमको 100 अब से किवाधिशा वोड़ मांगते वे गलीयों में भूम रहे हैंं और उलके साथ कंपिल मिश्रा और रूसरे दौरे से होगी त्लिठा पार्टी के हैं परिस्टिटिया यह हो गई है यह जो आप भीड देख रही है चाहे वो राऊल गांदी की रेली हो, चाहे वो अवियलेस रेली हो, चाहे तमां दूसरे नेताओं की रेलिय में जो इतनी तीन भीड़ आप देख रहें उसका सीधा-सीधा यह है कि युवा बेरोजगार है, और बेरोजगार युवा कहीं ने और एक आसा की किरन गड़बंदन में देख रहा है जिस परकार से उनके मैंने चीज़े आई है कि हम इतरे लाग नुप रिया देंगे और जिस परकार से उन्होंने पर गोशनाइट नहीं तो यह संदेश देती है सर संदेश क्या देती है यह मैं थोड़ा समझना चाह रही हूं कि रैली में आई बीड है तो वो रियक्शन जरूर करेगी और वोटों में तब्दील होगी इसमें गारंटी होती है क्योंकि उनको कोई लालच है नहीं और उनको बुला के लाएं निकलती हों कैंसिल हो जाती है उसको देखते हैं युवा कहीं न कहीं खबा है और दूसरा इसमें प्रग्या दलित युवाओं की संख्या बहुत आयत में हैं जिस रहली प्लादाब करते हैं और यह मुद्दा फिर वहीं आता है कि अगर इस बार कॉंग्रेस को नहीं जिताया इस बार विपक्स को नहीं जिताया तो कहीं भारती जंता पार्टी हमारे सम्विदान को ना बदल दे इस कई बूथों पर कई रिपोर्टों की बात कोई इस तरह से उन्होंने कहा कि अगर हम दलित विवाओं से या दलितों से बात करते हैं तो उनके लिए एक ही बड़ा मुद्दा है कि हमारे सम्विदान पर खत्रा है सम्विदान को बचाने के लिए हम विपक्स को वोट कर रहे है और भाजबा को कार है जब दूसरा सवाल उन से पूछा जाता है कि आपको पांच किलो रासन भाजबा गी सरकार दे रही है तो वो कॉंग्रेस वाले कहरे हैं हम 10 क्लू अनाज मिले गार समविदान पचे गा तो यह पाइदेगा सोदा है तो लोग भी आजकल समझधारी क बात करते हैं तेकि भारती जंता पार्टी लगातार इतनी बड़ी कलतियां कर रही है यह मेरी समझ से बाहर है जैसा मैंने आपको पहले भी कहा देखिए अगर आप बात करें बेनी परसाद वर्मा बहुत बड़े नेता थे लेकिन यह समझ में नियारा कि इसकी तरफ कंवर्ट होगा उत्तर परदेश के कुर्मी समाज के सबसे बड़े नेता बेनी बाभू थे कई बार केंद्रिय मंत्री रहे और उनके लिए लोगों के मन में उनके समाज के लोगों की तरफ से बड़ी स्रद्धा है और जिस प्रकार सब्सक्राइब की पोती आई है नहीं है और वो देखिए ये लोग भी मानके चलते हैं अगर दूसरी जार्पियों में परिवारवाद है तो बेनी बाभू के वंस से भी अगर कोई आता है तो हमें उसको आगे बढ़ाना चाहिए ताकि हमारे समाज की आवाज संसद्दक प बताते हैं कि कीरती वर्धन जो हैं वो राजा साहब है और वो राजा के अंदाज में रहते हैं उनका फोन हमेंशा स्वीच आउप मिलता है किसी खास और चुनाव के आसपास जब आप उनसे मिलने जाते हैं तो उनके घर पेठा मिलता है आपको पेठा खिलाएंगे पानी पिलाएंगे और वो पेठे वाले राजा की नाम से वहां परसीद हैं इसके अलावा बाकी वह पांच साल आपका ना कोई काम सुनते हैं ना आप से मिलते हैं तो उनकी एक एक एंटी कॉम्मेंसी भी है तो उसको देखते हुए यह नई युवा लड़की है खासकर लड़की है तो महिलाएं भी इसकी तरफ आकरशित हैं और बेनी बरसाद के नाम से इसका नाम जुड़ रहा है तो उसका फायदा मुझे होते वे दिख रहा है तो मैं तो इस सीट को जीती वी सीट वानके चलना हूं कि यहां से गड़बंदन की सीट है और समाजवादी पार्टी का म विरोध में वोट डालना चाहते हैं और जब आपको एक मुफीद वेक्टी मिल जाता आपने समाज का तो फिर कोई दिक्कत नहीं होती है और यह इतना बड़ा समाज हो चाहे वो पिछड़ा समाज हो चाहे वो कुर्मी समाज हो इनके साथ जब मुस्लिम फलस हो जाता है तो सिट निकलने में कोई दिक्कत नाजर नहीं आती है तो मुझे कुछ सिटे ऐसी लग रही है जो कटबंधन आराम से जीत रहा है अब आकी दो तीन सिटों की बात जो आप करते हैं जैसे केसर गंज की लगनों की बात करते हैं वह हम भारती जनता पार्टी जीत भी हमें लग बहुत ही सोंब वैक्ति हैं बहुत ही सिंपल रहने वाले वेक्ति हैं सबसेबात करते हैं मिलते हैं तो उनका भी बड़ा अच्छा-फासा प्रवाह वहां पे है और वहाँ पे जो जासी में मेरेक पास खबरें हैं कि जासी में जिस परकार से समाजवादी पारटी और कॉंग्रेस के कार्यकरता मिलके मेहनत कर रहे हैं उससे लग रहा है कि यह सिट बहुत तककर में आ गई है और ऐसा भी हो सकता है कि बाजपाई इस सिट को भी हार जाए हा बाहरती जनता पार्टिक को फाइदा पिछले चुनाओं में उत्तरपरदिस में देखा था क्योंकि सप़ा बस्पा और रास्त्री लोकदल का गड़बंदन था तो जहां जहां जाएगा इस तरह की चीज़ें हमें देखने को मिल नहीं है और सारे पत्रकारों का यह मानना है उसी तरह से वह भी मानना तो यह सर पाच्वे चरण में उत्तर प्रिदिश की 14 सीटों में कितनी सीटें आप NDA की तरफ जाते भी देख रहे हैं और कितनी आप इंडिया की तरफ देख रहे हैं कि प्रग्या जैसे मैंने कहा कि अभी निश्चित तोर पर यह कह देना कि इतनी सीट आएंगी यह तो बहुत मुश्किल है लेकिन मैंने जैसे आपको बताया कि मुझे भारती जन्ता पार्टी की दो सीटें बिलकुल जीती वी नजर आ रही है तो दो यह कंफ करेंगे यह जैसे हमने अभी बात करी गोंडा की बात करी इसके लावा इसके लावा जो मुझे दिखाई देती है एक सेकंड मैंने लिखा था इसके लावा जो सीट मुझे दिखाई दे रही है तो इसलिए मोटा मोटी में कह सकता हूं आपको कि यह पांस सीटे हैं जिस पर मुझे गटबंदन जीता हुआ दिखाई दे रहा है बाकी की सीटों पर कड़ी टकर है और दो सीटे हम भारती जनता पार्टी को मानके चल रहे हैं अभी शुरुआ की रुजान चल ला है अभी देखते हैं पहले तो यह देखना होगा कि इस बार वोट का रुजान यही रहता है जो पहले रहा यह कम जादा होता जिस परकार से आप देख रहे हैं कि बेंकर गर्टी पंड रही है तो कितना जो है लोग बद्दान के लिए निकलते हैं कि मुझे लगता है कि सुबह में थोड़ी लाइने जादा दिखेंगी और दुपेर में बहुत कम हो जाएंगी लाइने लोग घरों से निकलेंगे निए और फिर एक है या अमद्दान करने पर होता है अमद्दान के इंदर पर आपको चैल पैल और भीड़ बारती है उस तरह कि नहीं तो बिल्कुल भी सन्नाटा सा पसरा हुआ है अच्छा के पी मलेक सार वोटर जो वोट देने के लिए जा रहा है आपको क्या लग रहा है कि वह अपते दि देखे प्रग्या इन जो चुनाओं इन चुनाओं में आपको चाहे वो परदान मंत्री जी का मुद्दा हो चाहे सारे आट वजार का मुद्दा हो यह सबको पता है जुमलेवाजी है यहां पर अस्थानी मुद्दे काम करते हैं और यह जाती वाद पर जादा चुनाओं हो यह जो मैं इलक्षन देख रहा हूं यह जातिवाद पर रहा है और इसमें जो धरातल के मुद्दे हैं वह हावी है अब मैंने जैसा कहा कि कि वह समीदान को बचाने पर वोट हो रहा है या जातिवाद पर वोट हो रहा है यहां पर को रास्तिय बंद्धे या कोई बहुत बड़े देशित के इस बार नहीं है यह अस्तानिय मुद्दों पर चुना हो रहा है और उसी पर आपको शाम तक दिखाई देगा इसमें कोई नहीं बात चलिए बहुत बहुत शुक्रिया KP मलक सर तो यह पाच्वा चरण बेहत में तुपून चरण है और इस चरण में हम बिलकुछ साफ तस्वीर देखने वाले हैं कि क्या होने वाला है क्या कुछ बदलाग होने वाला है या जो जैसा है वैसे रहने वाला है इंडिये या इंडिया कौन आगे कौन पीछे यह बिल्कुल पता चल जाएगा आज की चरण के बाद और देखिए कि लोग घरों से निकल कर वोट करने जा रहे हैं पोलिंग बूतों पर लंबी लंबी लाइने हैं जो यह बता रहे हैं कि उत्सा तो है अभी उत्सा किसकी तरफ कनव आपकार जाहिन